नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों जो देखा वह सच है, जो पढ़ा वह भी सच है। मुर्गी पालन के व्यवसाय की बात करें तो दुनिया का सबसे बेहतरीन यह व्यवसाय है, लेकिन जो आपने थंबनेल में देखा, टाइटल में पढ़ा, उससे तो आपके होश उड़ चुके होंगे। हाँ दोस्तों, पिछले कुछ सालों से एक समस्या हमें दिखाई दे रही है कि दोस्तों दोपहर के वक्त पर अगर हम फीड वहां पर मुर्गियों को दे तो उस कारणवश मुर्गियों का मॉर्टेलिटी रेट बढ़ रहा है। क्या ये सच है? क्या इसमें कितनी सच्चाई है? क्या ये गलत है? जानने के लिए दोस्तों दोपहर में फीड देने के बाद मुर्गियां मरती है, इसका ही दोस्तों आज हम सटीक विश्लेषण देखेंगे, जिस माध्यम से आपके फार्म पर अगर मुर्गियां मर रही है, क्या इसकी वजह दोपहर को दिया जाने वाला खाना तो नहीं है? चेक कर लीजिए दोस्तों। और इसीलिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखने के बाद सटीक जानकारी लेकर आपके फार्म पर बढ़ रहा मॉर्टेलिटी रेट घटा दीजिए। उसके लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। सटीक जानकारी को आप यहाँ पर जो है दोस्तों विश्लेषण के अनुसार देख लीजिए। जानकारी को देखते हुए शुरुआत से आखिर तक वीडियो देखिए, पसंद आया तो ही इसे जरूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, अपना मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है कि हमने यहाँ पर नई संकल्पना जो है दोस्तों ढूंढ कर निकाली है। उसके अनुसार हर बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी का सदस्य अब यहाँ से आगे दोस्तों लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकता है। उसके लिए मार्गदर्शन करने की जिम्मेवारी हमारी। अगर आपके मन में चाह है तो राह हम दिखाएंगे और उस मंजिल तक आपको पहचान पहुंचाएंगे जिस माध्यम से आप बहुत ही आगे बढ़ सकोगे। इसके लिए दोस्तों हम प्रस्तुत माध्यम से आपके सामने जो यहाँ पर जानकारी दे रहे हैं उसके अनुसार अगर आप यहाँ पर 500 के मेगा प्रोजेक्ट में शामिल होना चाहते हैं और खुद लाखों का मुनाफा कमाना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ से आगे खुद मैं आपको मार्गदर्शन करूंगा। उसके लिए आपको पहले तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका पूरा नाम, पूरा पता टाइप करके वहां पर जो है दोस्तों व्हाट्सएप पर भिजवाना है। उसके बाद आपको 500 का मेगा प्रोजेक्ट का वीडियो भेजा जाएगा, उस माध्यम से आप जुड़ सकते हैं मुझसे। लेकिन आप 500 के मेगा प्रोजेक्ट में वहां पर शामिल होना चाहते हैं, इतना मुझे दोस्तों टाइप करके मैसेज में भेज दीजिए। तो देख लीजिए दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण जानकारी। तो जानकारी ऐसी है दोस्तों कि आपके सामने समस्या आ गई है कि दोपहर के वक्त में मैं जो फीड देता हूं उस फीड के माध्यम से जैसे ही मैंने फीड देना शुरू किया, दो चार दिन, आठ दिन, पंद्रह दिन तो दिक्कत नहीं आई, लेकिन हमारी मुर्गियां वहां से आगे इक्का दुक्का करते हुए एक्सपायर हो गई। इसके पीछे की वजह क्या है और ऐसा सिर्फ गर्मियों के मौसम में ही हो रहा था, ये मैं आपको अभी समझाता हूं। जो हमने टाइटल देखा दोस्तों कि दोपहर के वक्त पे मुर्गियों को फीड देने के बाद मुर्गियों का जो है दोस्तों वहां पर मॉर्टेलिटी रेट बढ़ता है, क्या ये सच है? हाँ दोस्तों, सौ प्रतिशत सच है। अगर दोपहर के वक्त में आप मुर्गियों को फीड दे रहे हो तो उस फीड के माध्यम से दोस्तों मुर्गियों का मॉर्टेलिटी रेट बढ़ता है। लेकिन क्यों और इसको रोकना होगा तो क्या है इसके लिए उपाय, अभी आपको समझाता हूं। दोस्तों अमूमन अगर हम दोपहर 11 से लेके 3 बजे के भीतर जब बहुत तेज गर्मी होती है, अगर हम उस वक्त में मुर्गियों को फीड देते हैं तो एक तो मुर्गियां फीड कम खाती है और जो फीड खाती है उस माध्यम से मुर्गियों के शरीर में एक्स्ट्रा हीट जनरेट होती है। बाहरी वातावरण का तापमान बढ़ा हुआ होता है, उस वक्त शरीर का तापमान भी बढ़ जाता है। यह फीड देने के कारणवश शरीर के अंदर की मशीनरीज काम करना शुरू कर देती है, उसकी वजह से भी बदन का तापमान वहां बढ़ जाता है। और आप सभी को पता है कि मुर्गियां जो एक्स्ट्रा गर्मी है, एक्स्ट्रा हीट है, उसे बाहर फेंक नहीं सकती है। इसी कारणवश बहुत ज्यादा अगर शरीर का ताप बढ़ जाए तो उसके कारणवश मुर्गियों के शरीर के पानी का प्रतिशत सिकुड़ता जाता है दोस्तों, और उस कारणवश मुर्गियां जो है दोस्तों लू लगना, डिहाइड्रेशन होना, इसका शिकार हो जाती है। शुरुआत में दो चार दिन तो मुर्गियों का वजन हल्का हो जाता है, लेकिन उसके बाद मुर्गियों की शक्ति कम होती है दोस्तों, और आगे चल के मुर्गियां एक तो मर जाती है, नहीं तो हीट स्ट्रोक का शिकार हो जाती है। दोनों तरह में हमारा नुकसान तो सौ प्रतिशत अटल है दोस्तों, इसीलिए हमें यहाँ पर दोपहर के वक्त पर मुर्गियों को फीड नहीं देना है।
फिर दोपहर के वक्त पर फिर दे के बेवजह मुर्गी मर रही है तो क्या करें? तो दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर आप एक तो सुबह 11 से पहले दीजिए, नहीं तो शाम को 4 बजे के बाद दीजिए। इतना करने से मुर्गियों के शरीर में दोस्तों एक्स्ट्रा गर्मी पनप नहीं पाएंगी। दोपहर के वक्त वक्त को मुर्गियों को दिक्कत भी नहीं होगी। आपको सिर्फ मुर्गियों का मॉर्टेलिटी रेट गर्मियों में रोकना है तो मैं दो तीन बातें बताता हूँ। आपको 11 से पहले सुबह और 4 के बाद शाम को वहां पर फिर देना है। दूसरी बात दोस्तों, आपको समय समय पर मुर्गियों को पानी देना है, ड्रिंकर भरकर रखने हैं और ड्रिंकर में बर्फ के टुकड़े डालने, जिससे पानी वहां पर ठंडा हो जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा पानी मुर्गियों के शरीर में चला जाएगा। उसके बाद आप गर्मियों के मौसम में प्याज का इस्तेमाल बढ़ाइए दोस्तों। प्रति मुर्गी 10 से लेकर 15 ग्राम तक प्याज का इस्तेमाल कीजिए। अभी से आगे गर्मियों के मौसम में गुड़ पानी का इस्तेमाल लगभग लगभग बंद कर दीजिए। मच्छी मार्केट की वेस्टेज मच्छी, चिकन शॉप का वेस्टेज चिकन, ऐसा कुछ भी मत लाइए, इसमें गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। और जितना फीड दे रहे दोस्तों, एक तो दोपहर में मत दीजिए और सूखा फीड कम से कम दे, जिससे मुर्गियों की यह तकलीफ दूर हो जाएगी। और जब भी आप मुर्गियों को मेडिसिन टीकाकरण करोगे तो सुबह सुबह जल्दी, नहीं तो छः के बाद कीजिए, ताकि दोस्तों सही तरीके से आपका टीकाकरण हो पाए। तो दोस्तों यह थी छोटी सी जानकारी, लेकिन बहुत बड़ी और बढ़िया जानकारी, जिस माध्यम से गर्मियों के मौसम में बेवजह जो आपकी मुर्गियां मरती है दोस्तों, उसका सॉल्यूशन निकल जाएगा। और अगर आप नए मुर्गी पालक भाई हो तो आप अगर यह उपाय करते हो तो 100% इस साल गर्मियों के मौसम में आपके फार्म का मृत्यु दर 100% कम हो जाएगा। और दोस्तों आपको इसी तरीके की छोटी-छोटी जानकारी मेरे माध्यम से हर वक्त पानी है तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। मुझसे जुड़ने के लिए व्हाट्सएप नंबर 8421826262 पर आपका नाम और पता भिजवा कर, सर मुझे आपके साथ काम करना है, नहीं तो मिशन 500 मेगा प्रोजेक्ट में शामिल होना है, इतना टाइप करके भिजवाइए। उसके बाद आपके फार्म की जिम्मेवारी मेरे कंधों पर होगी और आपका फार्म आसानी से आपको कुछ ही महीनों में और सालों में लाखों का मुनाफा कमा कर दे पाएगा। इसीलिए दोस्तों ये छोटी सी जानकारी लेकिन बहुत ही बड़ी और बढ़िया जानकारी जो मुर्गी पालन के व्यवसाय में लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए आपको सपोर्ट करेगी। इस जानकारी के बारे में आपके कोई सवाल है, कोई मालूमात आपको चाहिए तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। यह वीडियो मैं ख्याल करता हूं कि आपको 100% पसंद आया होगा, तो ज़रूर इसे अभी के अभी एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर भी कर सकते हो।
रहा होगा आपका Subscribe करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, अपना मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से फिर एक बार बहुत बहुत आभार।